आपको नहीं मिलेगी आप चलते हैं इस मोबाइल के अगले सग्मेंट की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस मोबाइल के ओपरेटिंग सिस्टम चिपसेट और जीप्यू के बारे में इस मोबाइल में Android 10 ओपरेटिंग सिस्टम आपको देखने को मिलेगा चिपसेट Snapdragon 460 होगा और अगर बात करें इस मोबाइल के जीप्यू की तो इस मोबाइल में Adreno 610 GPU आपको देखने को मिल जाएगा आप बात करते हैं इस मोबाइल के में कैमरे की जिसमें 13, 2 और 2 मेगा पिक्सल का एक ट्रपल कैमरा आपको देखने को मिलेगा कैमरा फीचर में इस मोबाइल में HDR का फीचर भी होगा अगर बात करें में कैमरे की वीडियो क्वालिटी की तो आप इस मोबाइल से 1080p में अच्छी क्वालिटी की फोटोज और वीडियो शूट कर सकते हैं अगर बात करें सेल्फी कैमरे की तो इस मोबाइल में 8 मेगा पिक्सल का एक फ्रेंट कैमरा आपको देखने को मिलेगा और फ्रेंट कैमरे की वीडियो क्वालिटी भी 1080p होगी आप चलते हैं इस mobile के अगले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में microSD card slot आपको देखने को मिलेगा internal memory 64GB और 128GB के variant में होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो ये mobile आपको 4GB और 8GB के variant में देखने को मिल जाएगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में एक nice quality का आपको loudspeaker देखने को मिलेगा और 3.5 mm jack भी इस mobile में होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको rare mounted देखने को मिलेगा आप बात करते हैं इस mobile की बैटरी के बारे में जिसमें 5000 MHK के LIPO बैटरी आपको देखने को मिलेगी और चारजिंग की बात करें तो इस mobile में 18W की फास्ट चारजिंग भी होगी अगर बात करें इस mobile के कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 TAPC USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port और NFC का feature इस mobile में नहीं होगा आप चलते हैं इस mobile के सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color price और release date की सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के color की तो ये mobile आपको gray और white color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 13,790 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो ये mobile 24 February को release हो जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को like share जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना इस mobile का सबसे अच्छा feature आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में